क्या रमजान में करना चाहते हैं सवाब का काम? आपके लिए है मौका। रमजान में पाक काम करने से मिलती है दुआ। चलिए आपको बताते हैं आप कैसे सवाब का काम कर सकते हैं इस रमजान, उसके बारे में। तो नमस्कार, स्वागत है आपका uae Khabar पर। देखिए, पवित्र महीना रमजान शुरू होने में लगभग एक महीना बचा है। आमतौर पर इसी समय के आसपास रमजान की तैयारियां शुरू हो जाती है। भव्य इफ्तार और पारिवारिक समारोहों के साथ मौसम की चकाचौंध के अलावा इसका एक आध्यात्मिक पहलू भी है, जिसके लिए कई लोग पहले से ही तैयारियां शुरू कर देते हैं। रमजान के दौरान फर्स्ट के अलावा यानी कि उपवास के अलावा सभी क्षेत्रों के मुसलमान विभिन्न प्रकार के दान और किसी भी तरीके के ज़रूरतमंदों की मदद करने पर भारी जोर देते हैं। वॉलेंटियर इसका एक बड़ा हिस्सा बन गया है क्योंकि इस दौरान कई पहलें होती हैं। बता दें, यूएई अपने नागरिकों के साथ साथ प्रवासियों को भी वहां जाने और समुदाय में शामिल होने के कई अवसर प्रदान करता है। इन वॉलंटियर एक्टिविटीज़ में आप भी भाग ले सकते हैं। ऐसे में आपको ये जानना महत्वपूर्ण हो जाता है कि आपको इसकी अनुमति है या नहीं, यानी कि आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। देश में वॉलंटियरिंग के ऑप्शंस पर विचार करने से पहले ये जानना आपके लिए इम्पोर्टेंट है कि आप एलिजिबल हैं या नहीं। यूएई कानून के अनुसार यहाँ वो ही वॉलंटियर बन सकता है जो इस सह, इस पहल में शामिल होने के योग्य होता है। और योग्यता जो है वो कुछ इस प्रकार है। चलिए उसके बारे में आपको डिटेल से बताते हैं। देखिए, कोई भी व्यक्ति जो संयुक्त अरब अमीरात का नागरिक या निवासी हो वो वॉलंटियर बन सकता है। वॉलंटियर की आयु 18 वर्ष और उससे अधिक होनी चाहिए। कुछ संगठनों की नीतियों के आधार पर 18 वर्ष से कम आयु के व्यक्ति अपने माता-पिता की सहमति से स्वेच्छा से काम कर सकते हैं। व्यक्ति को गुड कैरेक्टर और आचरण, अच्छे आचरण का भी होना चाहिए। पार्टिसिपेंट को उन्हें सौंपे गए वॉलंटियर वर्क के लिए चिकित्सकीय रूप से फिट होना चाहिए, यानी मेडिकली तौर पर फिट होना चाहिए। जो लोग वॉलंटियर, वॉलंटियरिंग को अपना करियर बनाना चाहते हैं, उसे अपनाना चाहते हैं, तो उन्हें प्रैक्टिस करने के लिए लाइसेंस लेना होगा। वॉलंटियरिंग कार्य करने से पहले निवासियों को पहले रजिस्टर्ड होना चाहिए। वहीं ड्यूटी के बारे में अगर बात करें कि आखिर जो वॉलंटियर्स होते हैं उनकी ड्यूटी क्या होती है, तो बता दें कि वॉलंटियर्स को वर्क पीरियड के दौरान फाइनेंशियल बेनिफिट्स और पर्सनल अर्निंग्स के लिए किसी भी सामान या सेवा की पेशकश प्रदान करना या फिर प्रचार यानी एडवर्टीजमेंट नहीं करना चाहिए। उन्हें काम खत्म होने के बाद विश्वास के आधार पर जो कुछ भी उन्हें दिया गया हो काम के दौरान उसे वापस करना होता है, जैसे टूल्स, इक्विपमेंट्स और डिवाइसेस। वॉलंटियर्स को वॉलंटियर वर्क के चार्टर के साथ साथ देश द्वारा परिभाषित कानूनों के प्रति प्रतिबद्ध होना चाहिए। उन्हें आवश्यकता अनुसार अपना व्यक्तिगत डेटा अपडेट करना होगा। बता दें, वॉलंटियर्स को यहाँ की संपत्ति का संरक्षण करना होगा।
वहीं काम निलंबित करने पर उन्हें संबंधित पदाधिकारियों को सूचित करना आवश्यक होता है। वहीं वॉलंटियर को सभी सुरक्षा और संरक्षा नियमों का पालन करना होता है। बता दें, रमजान के दौरान काफ़ी वॉलंटियर्स की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि जगह जगह पर सार्वजनिक तौर पर इफ्तार पार्टी रखी जाती है। कई लोग फ्री में लोगों को खाना देते हैं क्योंकि सभी शबाब का काम करते हैं और इसमें आप भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं, लोगों को खाना खिला सकते हैं, हेल्प कर सकते हैं और पुण्य कमा सकते हैं। अब लगेज के साथ पैसेंजर का वजन भी रखेगा मायने। पैसेंजर के वजन को भी मापा जाएगा। ये Airline करेगा पैसेंजर्स का वजन। क्या है इसके पीछे की वजह, चलिए आपको बताते हैं विस्तार से। नमस्कार, स्वागत है आपका UAE Khabar पर। देखिए, सामान्य तौर पर लोग अगर फ्लाइट से ट्रैवल कर रहे हैं तो पैकिंग में ध्यान देते हैं ताकि उनके लगेज का वजन लिमिट से अधिक ना हो जाए, क्योंकि तय सीमा से अगर अधिक वजन या लगेज हो जाता है तो उस पर उन्हें एक्स्ट्रा चार्ज देना पड़ता है। ऐसे में लोग इससे बचने के लिए काफ़ी ध्यान रखते हैं और बहुत ही सटीक चीज़ों का ही पैकिंग करते हैं ताकि वेट ज़्यादा ना हो जाए। बहुत बार तो देखा गया है कि एयरपोर्ट पर लोग लगेज के वेट को कम करने के लिए तीन चार जोड़ी कपड़े एक साथ ही पहन लेते हैं, लेकिन अब सामान तक तो ठीक है, लेकिन अपने वज़न को लेकर ट्रैवलिंग की चिंता बड़ी मुसीबत हो सकती है। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हाल में एक Airline ने सामान के साथ साथ अपने यात्रियों का वजन करना भी शुरू कर दिया है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। यूरोपीय Airline फिन एयर ने घोषणा करके बताया है कि वह हर फ्लाइट से पहले अब अपने यात्रियों को भी वजन करेगी। फिन एयर के प्रवक्ता कैसा टिकनेन इस बारे में बात करते हुए उन्होंने बताया है कि विमान में चढ़ने से पहले यात्रियों का भी वजन किया जाएगा। उन्होंने कहा कि इस सप्ताह सोमवार को हेलसिंकी एयरपोर्ट पर यह मैनेजमेंट शुरू किया गया है। अब तक 500 से अधिक वॉलंटियर ने इस कार्यक्रम में भाग लिया है। बता दें कि Airline ने बताया है कि विमान के कुल वजन को कैलकुलेट करना, उसमें फ्यूल चेक किए गए सामान, कार्गो, जहाज पर खान पान, पानी के टैंक और निश्चित रूप से कस्टमर्स का वजन शामिल है। आप सोच रहे होंगे ऐसा क्यों, तो सुरक्षित यात्रा सुनिश्चित करने के लिए ये सब की जानकारी होनी बहुत ज़रूरी है। विशेषज्ञों ने इसके बारे में पहले भी बताया था कि लंबी यात्राओं के लिए फ़्लाइट सेफ है या नहीं, यह सुनिश्चित करने के लिए उन्हें उचित रूप से बैलेंस किया जाना चाहिए। वहीं बता दें कि अगर आप फ्लाइट से यात्रा कर रहे हैं तो ऐसे में जिस भी देश जा रहे हैं और जिस देश से जा रहे हैं वहाँ से जुड़े नियम आपको पता होने चाहिए। अगर आपको नहीं पता होता है तो आप आपको एयरपोर्ट से लौटना पड़ सकता है। आपको बता दें, जैसे कि यूएई में अगर आप जा रहे हैं तो यूएई में आप फ़्लाइट में अपने साथ अचार, घी, क्रैकर्स, पटाखे वगैरह नहीं ले जा सकते हैं, ये उनके नियमों के खिलाफ है। या फिर हर एक Airline जो है वो अलग अलग बजट के सामान आपको ले जाने की अनुमति देती है। तो इन सब चीज़ों के बारे में भी यात्रा से निकलने से पहले जानकारी ले लें Airline से, ताकि आपको आगे चल के कोई भी प्रॉब्लम ना फेस करना पड़े। तो ये थी तमाम जानकारी। बने रही ऐसी खबरों के लिए uae Khabar. इस वक्त की बड़ी खबर दुबई से आ रही है। आपको बता दें कि दुबई पुलिस ने जारी की है चेतावनी। बता दें कि संयुक्त अरब अमीरात के कुछ हिस्सों में भारी बारिश, थंडर और लाइटनिंग देखने को मिला है। सुबह सुबह एक सार्वजनिक अलर्ट पुलिस ने जारी किया है। अलर्ट में पब्लिक से रिक्वेस्ट की गई है कि समुद्र के तटों से दूर रहें, घाटियों क्षेत्र में ना घूमें। सुबह सुबह एक सार्वजनिक अलर्ट आया है, जिसमें दुबई पुलिस ने कहा है कि अमीरात में मौसम की स्थिति में उतार चढ़ाव देखने को मिला है। ऐसे में पब्लिक और पब्लिक के जो भी ऐसे में जनता और अपने परिवारों समेत उन लोगों को सलाह दी जाती है कि समुद्र तटों से दूर रहे, घाटी के क्षेत्रों में ना जाए। जहां पर में तेजी से फ्लो होते हुए दिख रहा है, वहीं घाटी में निचले स्थानों में जाने से बचें, इसकी सलाह दी गई है। बता दें, संयुक्त अरब अमीरात के कुछ हिस्सों में भारी बारिश, गरज और बिजली गिरने के कारण दुबई पुलिस ने सोमवार की सुबह सुबह ही ये जो सुरक्षा चेतावनी है वो दे दी है। यूएई के राष्ट्रीय मौसम विज्ञान केंद्र ने रास अल खैमा, शारजाह, उम अल क्वैन और दुबई के कुछ हिस्सों सहित देश के अधिकांश हिस्सों में येलो और अधिक गंभीर वाले इलाके में ऑरेंज अलर्ट की चेतावनी जो है वो दी है। इसने संयुक्त अरब अमीरात के कुछ हिस्से में समुद्रों में उफान और अलग अलग स्पीड की बारिश और तेज हवाओं की चेतावनी दी है। बता दें कि बारिश से पहले संयुक्त अरब अमीरात के मानव संसाधन और अमीरात मंत्रालय ने रविवार को नियोक्ताओं से कर्मचारियों को फ्लेक्सिबल वर्किंग ऑप्शंस देकर उनकी सुरक्षा सुनिश्चित करने का आग्रह किया है। प्राधिकरण ने कहा है कि मानव संसाधन और अमीरात मंत्रालय ने संयुक्त अरब अमीरात में निजी क्षेत्र की कंपनियों से अपेक्षित मौसम को देखते हुए कल यानी सोमवार 12 फरवरी को फ्लेक्सिबल वर्किंग पैटर्न लागू करने का आह्वान किया है। यानी सीधे शब्दों में कहे तो जितने भी कंपनी हैं उनके स्पॉन्सर से रिक्वेस्ट की गई थी कि वो अपने कर्मचारियों को सुटेबल और फ्लेक्सिबल काम करने का उनको एनवायरनमेंट दे, ताकि मौसम खराब होने से उनके काम पर भी कोई इफेक्ट ना पड़े, साथ ही जो भी कर्मचारी हैं उनके स्वास्थ्य पे भी किसी तरह का हानि ना पहुंचे। बता दें, यह सुनिश्चित करने के लिए कंपनियों द्वारा आवश्यक किए जाने की आवश्यकता है कि जो लोग बाहर में काम करते हैं, अगर खराब मौसम में भी उनसे काम कराया जाता है तो उनका व्यावसायिक स्वास्थ्य और सुरक्षा आवश्यकताओं का अनुपालन कंपनी द्वारा किया जाए। कंपनियों को बाहरी वर्किंग प्लेसेस से आने जाने वाले श्रमिकों के स्वास्थ्य और उनकी सुरक्षा को सुनिश्चित करना आवश्यक होगा। बता दें, दुबई में स्कूल नियामक ज्ञान और मानव विकास प्राधिकरण ने भी सोमवार को ड्राई मौसम के बीच शिक्षकों से रिमोट लर्निंग प्रदान करने की आग्रह की थी, यानी कि बच्चों को भी ऑनलाइन पढ़ाने के लिए आग्रह किया था। फिलहाल बता दें कि मौसम खराब हुआ है, इसको लेकर सोशल मीडिया पर कई लोगों ने पिक्चर्स जारी किए हैं और बताया है कि दुबई में काफ़ी तेज बारिश हो रही है और ऐसे में पुलिस ने आग्रह किया है लोगों से कि अपने घरों से बाहर ना निकले और निकले भी तो सोच समझ के निकले, लंबे खंभों या पेड़ के पास खड़े ना हो क्योंकि कहीं कहीं गरज भी है, लाइटनिंग भी हो रही है, तो ऐसे में खतरा ज़्यादा है।